चलिए दोस्तों बात करते हैं एक और नई क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा the difference between the successive discount of 40% percent followed by 30% and 45% followed by 20% on the mark price of an article is 12 the mark price of the article यानी एग्जामिनर ने क्या कहा, एक आर्टिकल है उसका मार्क प्राइस उन्हें कुछ दिया हुआ है, उस पर पहले वो 40 परसेंट का डिस्काउंट देता है, फिर 30 परसेंट का डिस्काउंट देता है, जो उसका वैल्यू आता है वो फिर उसी मार्क प्राइस पे अगर 45 परसेंट और 20 परसेंट के दो डिस्काउंट दे तो जो वैल्यू आएगी उन दोनों वैल्यू का, यानी पहले वाली बची वैल्यू का और दूसरे वाली बची वैल्यू का डिफरेंस करेंगे तो वो 12 आएगा। एग्जामिनर पूछ रहा है कि मार्क प्राइस क्या है। अगर इसको डायरेक्ट करना है तो डायरेक्ट कैसे करना है वो देखिए। जब भी इस प्रकार का क्वेश्चन है, यानी कि दो सक्सेसिव डिस्काउंट दे रखे, फिर दो सक्सेसिव डिस्काउंट दे रखे और उनके बीच का अंतर दे रखा है और मार्क प्राइस निकालना तो कैसे निकालना है। यहाँ पर देखिए, ये मेरे पास 40 है और ये मेरे पास में 30 है, तो इन दोनों को आप जोड़ दीजिए, जोड़ेंगे तो कितना आएगा आपका सत्तर, सत्तर परसेंट। फिर दूसरे लगे पैंतालीस और ये होगा बीस यानी पैंसठ, तो इसमें से आप इसके दोनों के डिस्काउंट को माइनस कर दीजिए, कितना आएगा आपका ये पाँच परसेंट, यहाँ पे लिख दीजिए पाँच परसेंट। फिर क्या करना है, इस पहले वाले और दूसरे वाले को दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए तो कितना होगा चार तिया बारह, बारह सौ, बारह सौ अपॉन में हमेशा सौ से डिवाइड करते हैं सौ, तो ये बारह, यहाँ पे लिख लीजिए बारह परसेंट, बारह परसेंट। फिर क्या कीजिए, इन दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए, पैंतालीस दूनी नब्बे यानी नौ सौ, नौ सौ। फिर सौ से डिवाइड करिए मल्टीप्लाई करने के बाद में नौ आया, इन दोनों का डिफरेंस कीजिए, डिफरेंस कितना आ रहा है आपका तीन, इस तीन परसेंट को इसमें से माइनस कर दीजिए, कितना बचेगा आपका रिमेनिंग टू परसेंट, और ये टू परसेंट किसके बराबर होगा आपका बारह के बराबर होगा। अब इस टू परसेंट को आप हमेशा कितना बना दो, हंड्रेड परसेंट बना दो, तो किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, पचास से, तो पचास से इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका आ जाएगा आपका छः सौ, यानी कि ऑप्शन जो आपके पास में आपका सी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। एक बार देखते हैं जरा, क्योंकि ये अलग अलग मैंने माइनस किया तो हो सकता है मे बी लिटिल भी थोड़ी बहुत किसी को कन्फ्यूजन हो। तो देखिए मैंने क्या किया, मैंने पहले एक का डिस्काउंट निकाल लिया, टोटल डिस्काउंट कितना दिया है, इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो कितना हुआ आपका, अच्छा इन दोनों को मल्टी चार तिया बारह, बारह सौ, डिवाइड किया मैंने इसमें सौ और इसको माइनस कर दिया इन दोनों के सम में से, तो सम करेंगे तो कितना आएगा आपका सत्तर, सत्तर परसेंट। तो इसको मैंने इसमें से माइनस किया तो जब इसमें से माइनस करूंगा तो ये मेरे पास में आठ आएगा और ये मेरे पास में छः में से यानी पचपन परसेंट, सॉरी अट्ठावन परसेंट, यानी कि इसकी जो रिमेनिंग वैल्यू जो टोटल डिस्काउंट आया वो कितना आया आपका अट्ठावन परसेंट आया इन दोनों की जगह। अब दूसरे वाले का निकाल लेते हैं, तो इन दोनों को जोड़ूंगा तो मेरे पास कितना आएगा, ये आ जाएगा मेरे पास में आपका पैंसठ परसेंट। इसमें से माइनस करूंगा इन दोनों के मल्टीपल को हंड्रेड से डिवाइड करके, यानी पैंतालीस इंटू में बीस बटे में आपका सौ यानी कि नौ, तो पैंसठ परसेंट माइनस का आपका नौ परसेंट। तो इसमें से माइनस करूँगा तो कितना आएगा? छः और ये आपका छप्पन परसेंट। तो इन दोनों का जब मैं डिफरेंस करूँगा तो अगर डिफरेंस करूँगा तो मेरे पास डिफरेंस कितना आ रहा है? दो परसेंट का आ रहा है। बट ये डिफरेंस है कितना मेरे पास में? बारह परसेंट का। तो इस डिफरेंस को हमेशा इस वाले परसेंट को हमेशा सौ परसेंट बना दीजिए। तो किससे मल्टीप्लाई करना पड़ा? पचास से और इसे पचास से मल्टीप्लाई कर दीजिए, यानी कि छः सौ रुपये। इसका जो आंसर आएगा, यानी कि छः सौ रुपये जो आएगा वो मार्क प्राइस आएगा। अब चलिए इसको एक बार एक और दूसरे तरीके से सॉल्व कर देते हैं। दूसरा तरीका क्या है कि मान लेते हैं कि भाई मार्क प्राइस जो था मेरे पास में सौ था, ये भी मेरे पास मार्क प्राइस सौ था, ये एक ही वैल्यू यानी सौ रुपये थी। अब वो क्या कहता है, सौ रुपये के जो मार्क प्राइस था उस पर वो डिस्काउंट देता है, कितने का डिस्काउंट देता है आपका? चालीस परसेंट का। तो ये कितना चालीस परसेंट निकालेंगे तो कितना बचेगा? साठ बटे में आपका सौ बचेगा आपका। फिर वो कितना देता है दूसरा? तीस परसेंट का डिस्काउंट देगा, तीस परसेंट का डिस्काउंट देगा तो कितना बचेगा? सत्तर बटे में आपका सौ बचेगा आपका ये। इस वाले सेकंड वाले पे कितना था? पैंतालीस परसेंट का डिस्काउंट देगा। तो पैंतालीस परसेंट का डिस्काउंट देगा तो कितना बचेगा? पचपन बटे में सौ बचेगा आपका। क्योंकि सौ में से अगर आप पैंतालीस माइनस करोगे तो ये पाँच बचेगा और ये कितना बचेगा आपका? ये बचेगा आपका कितना? ये पाँच बचेगा और ये चार था तो ये पाँच, ये पचपन परसेंट बचेगा आपका। ठीक है, ये दूसरा डिस्काउंट किया था बीस परसेंट का तो बीस परसेंट निकाल के माइनस करेंगे तो इसका एट्टी बचेगा, एट्टी बाई हंड्रेड। इससे मेरा ये चला गया, इससे मेरा ये चला गया तो दो चौक आठ और दो ग्यारह दो चौक आठ और पाँच ग्यारह पचपन, यानी कि इसका जो टोटल डिस्काउंट आया चवालीस परसेंट आया, यानी चवालीस रुपये आया। चवालीस रुपये क्या हुआ, उसने क्या हुआ, चवालीस रुपये रिमेनिंग पेमेंट किया उसने आपका। तो इसने कितना पेमेंट किया इसने आपका, इन दोनों को इससे काटेंगे, इस दोनों को इससे काटेंगे तो छः सत्ते बयालीस रुपये आया। यानी कि सौ रुपये की पेमेंट करनी थी, हमारे पास सौ रुपये था, बट वो डिस्काउंट के बाद कितनी पेमेंट कर रहा है, बयालीस रुपये। इसने कितनी की पेमेंट, चवालीस रुपये। अगर मैं इन दोनों का अंतर निकालूं, अंतर निकालूं तो अंतर कितना आ रहा है मेरे पास में, दो परसेंट का आ रहा है, यानी कि दो रुपये का आ रहा है अंतर, दो रुपये का, यानी कि उसे उन दोनों की जो पेमेंट करने में डिफरेंस आ रहा है वो दो रुपये का आ रहा है, बट डिफरेंस कितना बता रहा है एग्जामिनर आपका, बारह रुपये का। तो इससे किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आपका, छः से, जिससे से मल्टीप्लाई किया उसी से मल्टीप्लाई कर, जिससे मल्टीप्लाई किया, यानी छः सौ रुपये क्या आ जाएगा आपका, आपका मार्क प्राइस आ जाएगा। अगर ऐसे नहीं करना तो इस सौ में से बयालीस को माइनस कर दीजिए तो रिमेनिंग आपको क्या मिल जाएगा, डिस्काउंट मिल जाएगा। इस सौ में से चवालीस माइनस कर दीजिए तो इसका डिस्काउंट मिल जाएगा, दोनों का डिफरेंस करोगे तो भी इसका आंसर सेम सेम आएगा। चलिए एक बार और देख लेते हैं, ये मैंने पहले बार कैसे किया था। मैंने जो लॉजिक यूज़ किया था फर्स्ट टाइम, वो पहले वाला डिस्काउंट प्लस में दूसरे वाला डिस्काउंट माइनस का पहले वाला डिस्काउंट इंटू में आपका दूसरे वाला डिस्काउंट, इसमें से मैंने माइनस किया था कौन सा, ये वाला सेकंड वाला, पहले वाला डिस्काउंट प्लस का दूसरे वाला डिस्काउंट माइनस का पहला वाला डिस्काउंट इंटू में आपका दूसरे वाला डिस्काउंट अपॉन में हंड्रेड, यहाँ पर भी हंड्रेड होगा आपका। और इन दोनों का जो डिफरेंस करके आएगा वो बराबर आएगा आपका कितना, बारह रुपये। ये एग्जामिनर ने मुझसे दिया है। तो देखिए मैंने देखा कि भाई पहला पर, पहला डिस्काउंट कितना था मेरे पास में आपका चालीस परसेंट पहले वाले में, और दूसरा कितना था तीस परसेंट था। ये चालीस परसेंट था और ये आपका तीस परसेंट था, तो ये कितना हुआ सत्तर, ये चार थी बारह बारह सौ इससे सौ चल जाएगा, यानी कि ये माइनस क्या आ जाएगा आपका बारह परसेंट आ जाएगा। माइनस का निशान लगाए। फिर यहाँ पर, यहाँ दूसरे वाले में कितना था आपका? आपका था पैंतालीस परसेंट, यानी कि पहले वाला पैंतालीस परसेंट था, फिर आपका दूसरा वाला कितना था आपका बीस परसेंट था। बीस परसेंट तो पैंतालीस परसेंट इंटू में बीस परसेंट। ठीक है तो पैंतालीस और ये कितना हो जाएगा आपका पैंसठ परसेंट। ठीक है, पैंतालीस दूनी नब्बे, यानी पैंतालीस दूनी नब्बे हो जाएगा तो ये ज़ीरो कट जाएगा, आपका कितना हो जाएगा आपका माइनस का नौ परसेंट नौ परसेंट। और इन दोनों का डिफरेंस दे रखा है बारह तो उसको सोल्व करूँगा तो मेरे पास में कि सत्तर परसेंट आ जाएगा आपका, माइनस का बारह परसेंट आ जाएगा आपका, ये माइनस का पैंसठ परसेंट हो जाएगा आपका, और ये प्लस का आपका नाइन परसेंट हो जाएगा आपका, बराबर में कितना हो जाएगा आपका बारह। तो देखिए इसमें से ये जाएगा तो कितना बचेगा आपका पाँच परसेंट, माइनस का बारह प्लस का नौ तो कितना बचेगा माइनस का थ्री परसेंट, बराबर में कितना हो जाएगा बारह, तो दो परसेंट की वैल्यू जो होगी वो बराबर कितनी होगी बारह रुपये के बराबर होगी। इसे अगर मैं हंड्रेड परसेंट बना दूँ तो ये मेरे पास क्या हो जाएगा आपका मार्क प्राइस हो जाएगा। इसे फिफ्टी से मल्टीप्लाई करूँगा इधर तो ये हंड्रेड परसेंट जाएगा, तो फिफ्टी से इधर मल्टीप्लाई करूँगा तो छः सौ रुपये हो जाएगा। यानी कि ऑप्शन जो मेरे पास में सी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी क्वेश्चन समझ में आया होगा।